तो मैं डॉक्टर सुदेश शारदा लिवर ट्रांस्प्लांडर लेप्रिस्कूपिक सरजन आप लोगों के बीच में हूँ परसो के मेरे लाइफ सेशन में टेकनिकल प्रॉब्लम्स के कारण बहुत सारी आवाज कटी है ऐसा मुझे से पता पड़ा है इसलिए कुछ बहुत ही मनोबल कहीं न कहीं टूटने लगा है पर इसी मनोबल के लिए मैं आपसे कुछ कहना चाहता हूं कि अगर आप विचार करें कि एक बार ये लॉक्डाउन खतम होता है और उसके बाद में फिर से आपकी भागम भाग वाली जिन्दगी शुरू होती है तो आपको थोड़े द और चुटियां मिल जांएं जिसे कि हम थोड़ा सा अराम कर सकें और वापस से रिफ्रेश हो सकें मुझे लगता है इन चुटियों को यूटिलाइज करें के लिए इस लॉक्डाउन को यूटिलाइज करने के लिए सबसे बहतर है कि हम टाइम टेबल बनाएं टाइम टेबल जैसा एक्जाम के पहले बच्चे बनाते हैं जिसमें एंटर्टेइन्मेंट के लिए जगह हो इंटर्टेइन्मेंट में सिर्फ टीवी या नेटफ्लिक्स या वेब सिरीज ही नहीं अगर हम इनोवेटिव इंडोर गेम्स या हमारे पुराने गेम्स याद करें जैसे कुछ स्पेशल गेम्स राजा मंतरी चोर सिफाई, कहरम हम अगर ये अपने परिवार जनों के साथ खेलें तो हमें बहुत आनन्द आएगा दूसरी चीज़ है एक्सराइज और मेडिटेशन ये बहुत ही इंपॉर्टेंट आस्पेक्ट है कि अगर हम एक्सराइज और मेडिटेशन करते हैं और इस चीज़ की हम आदत बना लेते हैं तो ये कंटिन्यू करेगा ये हमेशा हमें कहीं न कहीं सायोग करेगा हमें स्वस्त और स्वच रहने के लिए फिर आती है बात कि हम अमरे परिवार के लिए कुछ समय नकालें जैसे पुराने किस्से आद करें या पुराने फोटोज देखें पुरानी अलबम्स वीडियोज तो हमें बहुती आनन्द आएगा फिर आती है बात कि थोड़ा सा समय हम अपने लिए भी निकालें अपनी रुचियों को टटो लें किसी को लिखने का शौक है किसी को कुछ बनाने का शौक है किसी को कुछ सिलने का शौक है जिस भी चीज में जिस चीज की रुचियां हैं हम वो रुचिय अपनी उस समय पू मैं भी मानता हूं कि आगे अभी आने वाला समय बहुत कठिन है पर अगर हम एक छोटा सा विचार करें कि अभी कुछ ये जो लॉक्डाउन का समय है इसमें हमारा कितना खर्चा हुआ या हमें कितने रुपेओं की जरूरत पड़ी मुझे लगता है कि एक साधारन जीवन जीन के लिए हम लोगों के उतने ही संसाधन और उतने ही रुपेओं की जरूरत पड़ेगी तो अगर हम ये तीन से छे महिने इसी तरह से जीवन आराम से व्यतीत कर लें तो मुझे लगता है कि फिर से बचस शुरू होना चालू हो जाएगी तो आप इस चीज़ की चिंता करके परिशान होते रहें तो ये लॉगडाउन पूरा खराब हो जाएगा इससे अच्छा है कि हम ये विचार करें कि हम पैसे संचे करें और सारी चीज़ें फिर से नॉर्मन पट्री पे आ जाएगी इसी चीज़ के लिए संत योगी जी ने कहा है जिन्दा हो तो जिन्दा क्या है पता नहीं जो भी है आज में है फिर भी दिल को कल की फिक्र सता रही इसी के साथ मैं ये कहना चाहूंगा कि जितना भी है उसमें खुश रहें और कोशिश करें कि आपने असपास कोई भी भूका ना सोई इसी के साथ मैं खुश रहिए मस्त रहिए स्वस्त रहिए ज जेहिं शेह भारत